अध्याय चार, श्लोक आठ, भगवत गीता। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। अनुवाद। साधुओं का उद्धार करने के लिए, दुष्टों का विनाश करने के लिए तथा धर्म की पुनः स्थापना करने के लिए मैं युग युग में प्रकट हुआ करता हूँ। व्याख्या। इस श्लोक में जो योगेश्वर श्री कृष्ण कह रहे थे, उस पर बड़ी गहराई से विचार करने की आवश्यकता है। वे कह रहे थे कि धर्म की पुनः स्थापना करने के लिए स्मरण रहे, हम पुनः स्थापना उसी की कर सकते हैं जो नष्ट हो चुका हो। परंतु प्रश्न यह उठता है कि साधुओं के रहते धर्म नष्ट कैसे हो सकता है, क्योंकि धर्म तो साधुओं के हृदय में वास करता है। तो जब तक साधु जन पृथ्वी पर उपस्थित हैं, तब तक धर्म उनके हृदय में स्थापित ही रहेगा, तो उसके नष्ट होने का तो सवाल ही नहीं होता है। परंतु फिर योगेश्वर श्री कृष्ण धर्म की पुनः स्थापना की बात क्यों कर रहे थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हमें संभवतः उनके कथन साधुओं का उद्धार करने के लिए से मिल जाएगा। साधारणतः साधुजन सबका उद्धार करते हैं, तो उनका उद्धार करने की तो किसी को आवश्यकता पड़नी ही नहीं चाहिए। दुष्ट अपना उद्धार ना कर पाए तो समझ में आता है, परंतु साधु यदि स्वयं का उद्धार ना कर पाए तो वह साधु कैसा? तो योगेश्वर श्री कृष्ण जिन साधुओं के उद्धार की बात कर रहे थे, वे साधु के भेष में पाखंडी हैं, क्योंकि दुष्टों से साधुओं की रक्षा करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। दुष्ट साधुओं को सता ही नहीं पाते हैं, क्योंकि जिन्हें पृथ्वी पर कोई नहीं सता सकता है, वही वास्तव में साधु होते हैं। तो जहां एक ओर श्री कृष्ण दुष्टों के विनाश करने की बात कर रहे थे, वहीं वे दूसरी ओर पाखंडी साधुओं के उद्धार करने की बात कर रहे थे। दुष्ट के विनाश का क्या अर्थ होता है? दुष्ट के विनाश का एक ही अर्थ होता है कि दुष्ट में वास कर रही दुष्टता नष्ट हो जाए। दुष्ट का नाश मूलतः बिना शस्त्र का उपयोग किए ही किया जाना चाहिए, जब तक कि शस्त्र का उपयोग करना अनिवार्य न हो जाए। महाभारत के युद्ध से पूर्व स्वयं श्री कृष्ण शांति दूत बनकर सम्राट धृतराष्ट्र के सम्मुख शांति का प्रस्ताव लेकर गए थे, परंतु दुष्ट दुर्योधन ने उन्हें बंदी बनाने की चेष्टा की तथा उनका प्रस्ताव अस्वीकार कर दिया। फिर साधुओं के उद्धार का क्या अर्थ होता है? साधुओं के उद्धार का अर्थ होता है पाखंडी साधुओं का उद्धार करना। पाखंड का अर्थ है किसी का अपने स्वभाव के विरुद्ध कार्य करना। तो देखा जाए तो दुष्ट कुछ होता है जिसका विनाश करना आवश्यक होता है, परंतु पाखंडी केवल एक आडंबर होता है।
एक ऐसा मनुष्य जिसने एक नकली मुखौटा लगा रखा होता है, यदि उस मुखौटे को हटा दिया जाए तो वास्तविक मनुष्य समक्ष आ जाता है। इसीलिए पाखंडी साधु का उद्धार ही किया जा सकता है।